Hello friends, welcome back to my channel Agrifi Study. And आज की वीडियो में हम बात करेंगे एग्रीकल्चरल Economics के अंतर्गत Marketing से रिलेटेड कुछ Terminology के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो भी व्यक्ति Economics पढ़ते हैं या फिर एग्रीकल्चरल marketing पढ़ते हैं, उनको इन सारे टर्म्स के बारे में पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करें उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की एग्रीकल्चर से रिलेटेड वीडियोज अपने चैनल पर लेकर के आता रहता हूं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहला जो टर्म है वो है Market. की Market क्या होता है। तो market basically it is a place where person assemble for the sale and purchase of commodities for satisfying human wants. ऐसी जगह जहाँ पर लोग इकट्ठा होकर के अपनी आवश्यकता की जो वस्तुएं एंड सेवाएं होती हैं उनका आदान प्रदान करते हैं, उस जगह को हम, उस पर्टिकुलर पैलेस को हम Market कहते हैं। एंड सेकेंड टर्म है वो है यहाँ पर Marketing. तो marketing is the actual process of transaction of commodities between buyer and seller. जो खरीदने एंड बेचने वालों के बीच में एक पर्टिकुलर कमोडिटी को खरीदने एंड बेचने के लिए जितनी सारी प्रोसेस होती हैं उसको हम Marketing बोलते हैं। अगला जो टर्म है वो है agriculture marketing. तो agriculture marketing is the activity of agency and policies involved in the procurement from input by the farmer and movement of agriculture product from the farmer to consumer. ठीक है, किसान से लेकर के उपभोक्ता तक जो भी एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ होती हैं उनको पहुंचाने के लिए जितनी सारी एक्टिविटीज़ की जाती हैं वो सब agriculture marketing के अंतर्गत आती हैं। अब जैसे कि किसान प्रोड्यूस करता है गेहूं एंड गेहूं को कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए, जो गेहूं को खाते हैं या जो आटा खाते हैं या जो रोटियां खाते हैं वहां तक पहुंचाने के लिए जितनी भी सारी एक्टिविटीज़ की जाती हैं, गेहूं को ख़रीदा जाता है, फिर मिल में उसकी प्रोसेसिंग की जाती है, पैकेजिंग की जाती है, तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं वो agriculture marketing के अंतर्गत आती हैं। एंड अगली जो टर्म है वो है यहाँ पर Marketing function. तो any single activity perform to carrying a product from the point of its production to ultimate consumer. एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट या कमोडिटी को उसके प्रोडक्शन पॉइंट से लेकर के अल्टीमेट कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए जो भी एक सिंगल एक्टिविटी, कोई भी एक्टिविटी की जाती है उसको Marketing function के अंतर्गत रखा जाता है। एंड अगला यहाँ पर पैकिंग। तो packing means the wrapping and crating of goods before they are transported. ठीक है, किसी भी गुड्स या फिर किसी भी वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसपोर्ट करने से पहले हम उसकी रैपिंग एंड क्रेटिंग करते हैं, तो वो पैकिंग के अंतर्गत आता है।
एंड अगला टर्म है यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन। तो transportation is the movement of product between place. दो जगहों के बीच में जो भी एक प्रोडक्ट रहता है उसका जो मूवमेंट होता है उसको हम ट्रांसपोर्टेशन बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो सेब है उसका प्रोडक्शन हिली एरियाज में सबसे ज़्यादा होता है, तो वहाँ से बहुत सारे डिफरेंट स्टेजेस में स्टेट्स में उसको ट्रांसफ़र किया जाता है, ठीक है। तो उससे पहले उसे क्रेट्स वगैरह में पैक किया जाता है एंड then उसका हम ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, तो उसको ट्रांसपोर्टेशन बोलते हैं। एंड अगला जो टर्म है वो है यहाँ पर storage. It refers to holding and preserving goods for the time they are need for consumption. Storage में क्या करते हैं कि हम जो गुड्स रहते हैं उसको होल्ड करके रख लेते हैं या फिर स्टोर करते हैं एंड प्रिजर्विंग करते हैं, उनको एकदम सुरक्षित पहले इस पर स्टोर कर लेते हैं जिससे कि हम उन्हें इन फ्यूचर भी यूज़ कर पाएँ। जैसे कि इन केस ऑफ गेहूं में आप देखोगे गेहूं का जो प्रोडक्शन होता है वो रबी में होता है, ठीक है। एंड रबी सीजन से लेकर के हम पूरे साल भर गेहूं को खाते हैं, तो उसके लिए हम अपने घर में उसके लिए स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। तो इसको हम Storage के अंतर्गत रख देते हैं जिससे कि हम उसे साल भर यूज कर पाएँ। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतनी सारी Terminology थी। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो एंड जो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो एंड ऑल पे सेलेक्ट कर लो उसके लिए, जिससे कि मेरी आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ठीक है। एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। और हाँ, यदि आपने मुझे अभी तक Instagram, Telegram and WhatsApp group से नहीं जुड़े हो तो सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ जा कर के आप मुझे सीधा कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।